दोस्तों, स्वागत है Naya Approach चैनल में। तो आज हम लोग बात करते हैं कि अगर एजुकेशन सेक्टर में अगर रिवोल्यूशन लाना है तो आपको क्या करना होगा, एक देश एक सिलेबस करना होगा। यानी एजुकेशन जो पॉलिसी आ रही है अभी, उसमें आप देखेंगे कि ती, तीसरी से लेकर बारहवीं तक की जो बच्चे हैं, जो स्कूल के बच्चे हैं, उसमें सिलेबस चेंज की बात की जा रही है। तो इससे रिलेटेड हम लोग बात करेंगे कि कैसे चेंज होगा, कि इससे हमारा पोटेंशियल बढ़ेगा, हमारा आउटकम अच्छा होगा। तो आप देखेंगे जो इसका उद्देश्य है वो लाने का कि सभी के लिए समान शिक्षा अवसर, यानी सबके लिए इक्वली क्या हुआ, एजुकेशन देना है, प्लस उसको अपॉर्चुनिटी मिले, इसके लिए बिल्कुल इक्वली तरीके से होना चाहिए। उसके बाद देखिए वैश्विक चुनौती और विकसित भारत, यानी ग्लोबल जिस तरीके से आप देखेंगे कि चैलेंजेस जो आ रहा है और डेवलप कंट्री के लिए क्या करना होगा, हमें इन सारे सिलेबस को चेंज करना होगा, तभी हमारा ये जो पर्पस है तभी हमारा वो मिल पाएगा। तो आप देखेंगे जो वर्तमान का अभी जैसा सिलेबस है उससे आपको तो ये कभी मिलने वाला नहीं है, क्योंकि सारा थ्योरेटिकल बेस है और ये 1835 का एजुकेशन सिस्टम है मैकाले का। आप देखेंगे कानून भी वही है और एजुकेशन सिस्टम भी लगभग 200 साल पुराना ये आपका सिस्टम है, जो इसको पूरी तरह चेंज करने की ज़रूरत है। इसी में सरकार लगी हुई है। इसके लिए क्या की है, एनसीईआरटी की आप देखेंगे कि 19 टीम, यानी चेंज करने के लिए 19 टीम बनाई गई है। इसमें आप देखेंगे कि बहुत बड़े-बड़े लोगों को इसमें शामिल किया गया, टीम जो बनाई। इसमें आप इन्फोसिस के प्रेसिडेंट सुधा मूर्ति को आप देखिए, ये हैं, तो आप सोचिए, और पीएम के जो इकोनॉमिक एडवाइजर हैं विवेक देबरॉय, ये हैं। उसके बाद गायक है, संगीतकार हैं, भाषा के जानकार हैं, अलग-अलग फील्ड के जितने भी एक्सपर्टीज हैं उनको शामिल किया गया है। लेकिन ये हमें ध्यान रखना होगा कि एनसीईआरटी स्कूल का सिलेबस है, कोई एक्सपर्ट का नहीं है। तो कहीं ना कहीं हमें एक सिलेबस जो यूनिफॉर्म कर, तैयार करना होगा वो बिल्कुल जनरल वे में होना चाहिए, एक आम आदमी भी उसको अच्छे से समझ जाए, एक बच्चे के दिमाग में अच्छे से चला जाए और बिल्कुल प्रैक्टिकल हो, थ्योरेटिकल बिल्कुल ना हो। तो आप देखेंगे जो NEP का जो 2020 बना है उसका अध्यक्ष है के कस्तूरी रंजन, इनका नाम है। इन्हीं के अंडर में सब कुछ किया जा रहा है और इसमें अलग-अलग 1000 एक्सपर्टीज लोग इनके अंदर काम कर रहा है और पूरी तरह तैयारी चल रही है। 2024 में आप देखेंगे कि नया सिलेबस आएगा। और वही बात किया जाए कि 2006 से आप देखेंगे कि एनसीईआरटी के सिलेबस को बदला ही नहीं गया। आप सोचिए कि कितना ख़राब है। एक तो पहले से ही डेढ़ सौ, दो सौ साल पुरानी पहले की है, उसके बाद भी 2006 के बाद कोई अपडेशन नहीं हुआ है। यानी किताब में कोई भी आप डेटा भी अभी भी आप देखेंगे तो 2001 का डेटा 2023 में पढ़ाया जा रहा है। आप सोचिए कि कितना बैकवर्ड की बात की जा रही है और दुनिया यहाँ पाँच साल में बदल जा रही है और ये लोग इतने इतने पुराने साल डेटा पढ़ा रहा है, थ्योरी पढ़ा रहा है, उससे क्या मिलने वाला है। तो वक्त आ गया कि इसमें भी रिवोल्यूशन लाया जाए, पूरी तरह से चेंज करके एक नए पैटर्न पे जो हमें क्या करे कि एक अच्छा एक बोला जाए कि एकदम उसके अंदर मोरल एथिक्स वैल्यू सारे उसके अंदर ये चीज़ें होनी चाहिए। आप देखिए केंद्र और राज्य के बीच में आपस में देखेंगे कोऑर्डिनेशन की बहुत कमी है। आप देखेंगे जैसे हमारे देश में जो बोर्ड है लगभग 40 से भी ज़्यादा बोर्ड हमारे देश में है। आप देखेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट का अलग है, सीबीएसई का, स्टेट बोर्ड का अलग है, जितने स्टेट हैं सारे बोर्ड पड़े हुए हैं। उसके अलावा सेंटर का अलग हो गया, उसके बाद एक आईसीएसई होता है, उसके बाद भी और कोई कितने सारे बोर्ड्स हैं। तो आप देखेंगे इससे क्या हो रहा है कि हमारा जो इक्वलिटी होना चाहिए वो इक्वलिटी नहीं हो पा रहा है। यानी हमारे देश में अगर सेम सिलेबस की बात करें, सेम एजुकेशन की बात है तो नहीं मिल रहा है। एक अलग अलग ग्रुप बना हुआ है, लोअर मिड के लिए अलग बना हुआ है, मिडिल के लिए अलग बना हुआ है, अपर के लिए अलग अलग सिलेबस बना हुआ है और उसका उस लेवल की पढ़ाई भी है। तो आप सोचिए कि हमारे देश के लिए, हमारे डेमोक्रेसी के लिए कितना बड़ा धब्बा है और खतरा है। तो आप देखिए जैसे कि एक शिक्षा अगर होगा देश में होना क्या चाहिए, एक शिक्षा होना, यानी सबको समान शिक्षा मिलनी चाहिए। एक पाठ्यक्रम होना चाहिए, यानी एक सिलेबस होना चाहिए। एक परीक्षा प्रणाली, यानी जो एग्जाम लेने का जो पैटर्न है आप देखेंगे अलग अलग है। स्टेट वाले कब लेते हैं, सेंटर वाले अलग लेंगे, सबका एक अलग अलग होता है। जबकि होना चाहिए एक देश एक एग्जाम होना चाहिए, एक देश एक सिलेबस और एक एजुकेशन एक ही पूरे देश में होना चाहिए। ये नहीं कि हर स्टेट का अलग अलग अपने तरीके से करे। तो यहाँ कोऑर्डिनेशन की कमी है, जो सेंट्रल और स्टेट को मिल करके ये काम करना चाहिए। आगे देखते हैं, जब एक राष्ट्र एक कर, यानी अभी देखेंगे गवर्नमेंट क्या कर रही है, जीएसटी जैसे कर लगाया, तो जीएसटी में क्या किया, सारे कर को एक में समराइज कर दिया, मिला दिया। तो एक जीएसटी, एक राष्ट्र एक कर हो सकता है, एक राष्ट्र एक राशन कार्ड हो सकता है, एक राष्ट्र एक ग्रिड बन सकता है, तो फिर एक राष्ट्र एक पाठ्यक्रम क्यों नहीं हो सकता है? सवाल बहुत बड़ी है कि इस पे सरकार को सोचना होगा कि एक सिलेबस क्यों नहीं हो सकता, एक बोर्ड क्यों नहीं हो सकता है। तो हमारे देश में अलग अलग बोर्ड जो बनाए हैं, ये वक्त आ गया है कि इसको पूरी तरह से हटाया जाए और एक लाया जाए, ताकि बच्चों में एक इनसिक्योर फील ना हो कि इस तरीके की वो अलग बोर्ड से पढ़ रहा है, हम अलग से पढ़ रहे हैं, उसकी स्टैंडर्ड अलग है, मेरी स्टैंडर्ड अलग है। तो इस पर हमें विचार करने की ज़रूरत है, सेंट्रल गवर्नमेंट को सोचना होगा। अब देखिए कि प्राइवेट स्कूल करता क्या है, ये कैसे लोगों को एक्सप्लॉयटेशन ये लोग कैसे करता है, आप देख सकते हैं कि ये लोग करता क्या है। जैसे आप एनसीईआरटी है, एनसीईआरटी की बुक छठी से होती है, एनसीईआरटी की बुक काफ़ी सस्ती मिलती है। तो आप देखेंगे प्राइवेट वाली यानी नर्सरी से लेके पाँचवीं तक का ये लोग किताब क्या है खरीदने पर मजबूर करता है प्राइवेट वालों का। तो इसमें क्या करता है, बहुत महंगी महंगी किताब होती है। एक नर्सरी का भी स्कूल के बच्चे का लेंगे तो दो चार हज़ार पाँच हज़ार आपको किताब में ही खर्च करना पड़ जाता है। तो ये हमारे देश की ये सिस्टम है। ये आप देखेंगे प्राइवेट का कितना बड़ा है, ये लोग मार्केट है, ये लोग बिजनेस बना के मॉडल किया है, सिर्फ लूटने का है। एजुकेशन देना हमारे देश में कोई पर्पस नहीं है, सिर्फ लूटना यही पर्पस है। आप देखेंगे तो एनसीईआरटी की जैसे गवर्नमेंट बात कर रही है, अभी अभी तीसरी से बारहवीं तक की बात कर रही है, जो कि तीसरी से बारहवीं न हो करके मेरा मानना है कि नर्सरी से लेकर ट्वेल्थ तक होना चाहिए, ताकि नर्सरी ही एनसीईआरटी बनाए किताब, ताकि वो दोबारा भी इस्तेमाल हो जाए और सस्ता भी पड़ेगा। अब तीसरी तक करेंगे तो तीसरी से पहले फिर प्राइवेट वाले उसका फ़ायदा उठाएंगे, फिर एक्सप्लॉयटेशन करेंगे।
तो बेटर होगा कि नर्सरी से लेके बारहवीं तक का जितने भी बुक आए पूरे देश में एक बुक हो और एक ही सिलेबस हो और इस तरीके से आगे बढ़े तो हमारे देश में क्या होगा, इक्वलिटी आएगा, हमारे देश में डिस्पैरिटी नहीं होगा, अलग-अलग तरीके का आप देखेंगे इनबैलेंस नहीं होगा। और एक अच्छे और डेवलप जिस कंट्री की बात की जा रही है उसमें भारत का बहुत बड़ा रोल होगा और उसके अंदर जो स्किल्ड होगा, जो मोरल होगा, जो इथिक्स होगा, जो कम्युनिकेशन होगा, वो क्या होगा, इससे हमारा डेवलप होगा, न कि हमारे जो वर्तमान में चल रहा है उससे होना है, उससे कुछ भी नहीं होना है। आपको करना यही पड़ेगा, तभी हमारे देश में रिवोल्यूशन आ सकता है। जब एजुकेशन बेटर होगा तो सब कुछ अच्छा होगा।